नमस्कार, आज मैं आपको स्टेम सेल्स के बारे में बताऊंगा। स्टेम सेल्स कहाँ पे यूज होती हैं, कब यूज करना है, कौन से कंडीशंस हैं, यूज करना है नहीं करना है, उसके फायदे क्या हैं और उसके रिजल्ट्स क्या हैं, इसके बारे में मैं आपको कुछ साइंटिफिक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। अब सबसे पहले जान लेते हैं कि स्टेम सेल क्या है। स्टेम सेल या सेल, कोई भी सेल अगर लेंगे तो वो एक, जिसको हम कोशिका बोलते हैं, हमारी बॉडी में पचास ट्रिलियन सेल्स हैं, पचास ट्रिलियन सेल्स, उससे भी ज्यादा हो सकते हैं, मिनिमम पचास ट्रिलियन है। तो ये जो सेल होता है, इनकी एक, एक कैपेसिटी होती है स्टेम सेल की कि अगर वो सेल कोई दूसरा सेल बना सकता है तो वो स्टेम सेल कहलाता है। मतलब कि आपके पास एक सेल है, उसने अगर बोन सेल बना दिया या स्किन का सेल बना दिया या ब्रेन का सेल बना दिया, नर्व सेल बना दिया या मसल सेल बना दिया या लिवर सेल बना दिया, तो वो स्टेम सेल है। हमारी बॉडी में बहुत तरह के स्टेम सेल्स होते हैं, जैसे कि pluripotent stem cells, mesenchymal stem cells, कई टाइप के होते हैं और हर किसी पर्सन में या आदमी में या हमारे अंदर में कई टाइप के सेल्स होते हैं और हर एज में होते हैं। आपको मैं स्टेम सेल का एक एग्जाम्पल देता हूं। तो सबसे बड़ा बॉडी में स्टेम सेल है जिसको हम बोलते हैं 'zygote'. अच्छा, होता क्या है, जब बॉडी में हमारी बॉडी में फर्टिलाइजेशन होता है, ओवा मिलता है और स्पर्म मिलता है, तो वो एक 'zygote' बनाते हैं, सिंगल सेल होता है। उस एक सिंगल सेल से वो डिवाइड करता है, चार बनते हैं, वो डिवाइड करते हैं चार, फिर सोलह बनते हैं, ऐसे एक दो चार सोलह ऐसे करके मल्टीप्लाई करते रहते हैं और पूरी बॉडी हमारी बना देते हैं। उस बॉडी में आपको बोन सिस्टम मिलेगा, स्केलेटल सिस्टम मिलेगा, न्यूरोमस्कुलर सिस्टम मिलेगा, आपको डाइजेस्टिव सिस्टम मिलेगा, आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम मिलेगा, आपको हर टाइप का सिस्टम उस, उस एक 'zygote' सेल से हमारी बॉडी में बनता है। और वो 'zygote' जो है उसी को हम स्टेम सेल बोलते हैं, प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल। उस एक सेल से आपके सारे टिश्यूज बने हैं, आपके सारे सेल्स बने हैं, बोन सेल भी बना, नर्व सेल भी बना, मसल सेल भी बना, हार्ट का सेल भी बना, आपके स्टमक का सेल भी बना है, आपके ब्रेन का सेल भी बना है, आपके नर्व का सेल भी बना है। तो हर टाइप की बॉडी के टिश्यू का सेल वो एक सेल से ही बना है। तो वो जो सेल है वो प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल है। आपका जो फर्टिलाइज्ड जो एग रहता है जिसको हम 'zygote' बोलते हैं, उसी से बनता है। अगर आप यंग हैं तो आपके अंदर स्टेम सेल्स ज्यादा होंगे, उनकी कैपेसिटी हीलिंग की या दूसरा टिश्यू बनाने की ज्यादा होती है। तो ये टिश्यू या सेल जो बोलते हैं वो डिफ्रेंशिएट करता है दूसरे सेल में, उसकी सबसे बड़ी कैरेक्टरिस्टिक जिसको बोलते हैं या फंक्शन जिसको बोलते हैं वो ये होती है। तो स्टेम सेल्स हमारे बॉडी में कहाँ कहाँ होते हैं? बोन मैरो में स्टेम सेल्स होता है, हमारे ब्लड में स्टेम सेल्स होता है। तो आपको मैं बताया हूं कि जब भी इंजुरी होती है तो ब्लड इंजुर्ड साइट में आता है, वो ब्लड फिर नया टिश्यू बनाता है, तो वो भी एक स्टेम सेल का ही काम है। अगर आपकी हड्डी टूट जाती है तो फिर से हड्डी जुड़ जाती है, तो वो भी स्टेम सेल का ही काम है, नया सेल बनाता है वो। तो बॉडी में कई जगह पे स्टेम सेल्स होता है। तो बोन मैरो में स्टेम सेल्स होता है, बोन के अंदर स्टेम सेल्स होते हैं, हमारे हमारे ब्लड में स्टेम सेल्स होते हैं, यहाँ तक कि फैट में भी ब्लड सेल्स होते हैं। तो फैट इतना नुकसानदेह नहीं है, अगर आपके पास फैट है तो उससे स्टेम सेल्स हार्वेस्ट किए जाते हैं और दूसरे जगह पे बहुत सारे कंडीशंस में वो यूज होते हैं। अब स्टेम सेल्स कहाँ कहाँ यूज होते हैं ये भी मैं बताता हूँ। sports इंजरी में, जहां तक ऑर्थोपेडिक या sports इंजरी का सवाल है, उसमें कंडीशंस हैं जहां पे यूज होते हैं। सबसे पहले बोन की प्रॉब्लम्स में, बोन की प्रॉब्लम दो मेन प्रॉब्लम है जहां पे बोन हीलिंग स्लो होती है या आपको बोन हीलिंग बढ़ानी पड़ती है स्लो होने की वजह से। तो एक तो हो गया कि आपका फ्रैक्चर हो गया, वो हील नहीं हो रहा है, मतलब नॉर्मल टाइम जितना लगाता है उससे डबल टाइम लगा रहा है, जिसको हम बोलते हैं डिलेड यूनियन। उस कंडीशन में हम लोग स्टेम सेल यूज करते हैं। दूसरा कंडीशन हो गया आपको जो हिप जॉइंट है, आपका हिप जॉइंट का जो बोन है, जो बॉल होता है, वो गल जाता है अंदर से, जिसको हम बोलते हैं ए वी एन या बोलते हैं एवैस्कुलर नेक्रोसिस। अगर वो डेड हो गया, उसका सेंटर या अपर पार्ट डेड हो जाता है, कई बार बहुत सारी वजह होती है, तो अगर वो डेड हो गया तो उसमें भी आप चाहते हैं कि नई हड्डी बने जल्दी से जल्दी, तो उसमें हम स्टेम सेल्स इंजेक्ट करते हैं। ये दो कंडीशन हो गई बोन की। अब और भी कंडीशन जो sports इंजरी में होती हैं, जैसे कि आपको मसल टेयर हो गया है, उसको जल्दी रिकवर करना है तो स्टेम सेल injection आपको काम आएगा। अगर आपको ligament injury हो गई है या कार्टिलेज या meniscus injury हो गई है या रोटेटर कफ या टेंडन इंजरी हो गई, तो उसमें भी ये स्टेम सेल्स यूज होते हैं और ये आपको बेनिफिट करेंगे। अब स्टेम सेल्स के फायदे क्या हैं? जहां पे हम स्टेम सेल्स यूज करते हैं वहां पे हीलिंग बढ़ जाती है। जैसे कि पहले दस लोग काम कर रहे थे जो स्टेम सेल्स में जो नॉर्मल हीलिंग करते हैं, दस सेल्स काम कर रहे थे, अब वहां पे सौ सेल काम करेंगे, तो वही काम सौ सेल मिलके करेंगे तो जल्दी हो जाएगा। और ज्यादा लोग ज्यादा सेल्स काम करेंगे हीलिंग में तो हीलिंग भी अच्छी होगी या फिर श्योर होगी, हंड्रेड परसेंट कंफर्म रहेगा कि हीलिंग होगी। अगर दस सेल्स काम करेंगे, हील करेंगे तो स्लो हीलिंग होगी, हो सकता है हीलिंग ना हो, बीच में रुक जाए, तो कई कंडीशंस की वजह से, या जिसको जैसे थायराइड है या किसी को शुगर है, कोई स्मोकिंग करता है, उनमें हीलिंग स्लो होती है और रुक जाती है बीच में, इन कंडीशंस में स्टेम सेल्स काम आते हैं। अच्छा, अब स्टेम सेल बनाने का तरीका क्या है? तो स्टेम सेल्स जहां तक sports इंजरी है, दो साइड से हम लोग लेते हैं। एक तो हो गया आपके हाथ से, यहाँ के जो वेन होती है उसमें से हम ब्लड निकालेंगे, उस ब्लड को सेंट्रीफ्यूज मशीन में डालेंगे और वो सेंट्रीफ्यूज मशीन क्या करेगी कि ब्लड का जो लिक्विड पार्ट है उसको अलग कर देगी और ब्लड का जो सेल पार्ट है जिसमें कि आपके स्टेम सेल्स हैं और आपके जो हीलिंग फैक्टर्स हैं उसको अलग कर देगी। तो हम क्या करते हैं कि जो हीलिंग फैक्टर होती है उसको injection के द्वारा उसको लेके injection के द्वारा जहां पे आपकी इंजरी है वहां पे उसको लगा देते हैं। दूसरी जगह से जहां से लेते हैं स्टेम सेल्स वो है आपका बोन मैरो। तो आपका बोन मैरो आपकी हिप बोन में होता है जिसको हम बोलते हैं इलियाक बोन। तो इलियाक क्रेस्ट से हम बोन मैरो निकालते हैं उसको फिर से मशीन में डालते हैं, वो मशीन इसको सेपरेट करेगी फिर से सेल को और ब्लड को, फिर उसको हम लेके डालते हैं। तो दो टाइप के सेल हो गए, एक तो जो ब्लड से लेते हैं उसको हम बोलते हैं prp या एसीपी। ये दो अलग अलग फॉर्मुलेशंस हैं, prp या एसीपी, लेकिन लेते हैं उसको ब्लड से, ये when blood से, वेनस ब्लड से। दूसरा हो गया जो बोन मैरो से निकालते हैं उसको हम बोलते हैं BMAC, bone marrow aspiration concentrate. तो BMAC बोन मैरो से निकालते हैं, उसको हम बोन कंडीशंस में डालते हैं, जैसे कि एवीएन मैंने बोला था, या फ्रैक्चर नॉन यूनियन हो गया, या फ्रैक्चर डिलेड यूनियन हो गया, वहां पे इसको हम डालते हैं। तो BMAC हो गया एक टाइप का स्टेम सेल प्रिपरेशन। दूसरे टाइप का प्रिपरेशन हो गया कि आपका ब्लड से prp injection या फिर आपका एसीपी injection. तो ये अलग अलग टाइप के injection जो sports injuries में यूज होते हैं। अब आ जाते हैं कि इसके साइड इफेक्ट्स क्या है। तो साइड इफेक्ट्स जो है वो थियोरेटिकल साइड इफेक्ट हैं। एक तो आपको हो गया कि आप बहुत अगर जैसे कि अनकंट्रोल अगर ग्रोथ हो जाए, जैसे कि थियोरेटिकल है, प्रैक्टिकल अभी ये प्रूवन नहीं है, अगर आप स्टेम सेल्स इतने दे देंगे कि वहां पे ग्रोथ इतनी बढ़ जाएगी या अनकंट्रोल हो जाएगी, तो उसमें फिर वो बढ़ने के चांसेस, अनकंट्रोल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कंट्रोल जब तक है जब तक सब ठीक रहता है, मतलब हीलिंग होती ही है। लेकिन थियोरेटिकली एक कंडीशन ऐसा भी होगा कि आपका हीलिंग बहुत ज्यादा हो जाएगा तो फिर उसके आपको प्रॉब्लम झेलने पड़ेंगे। तो ये हो गया स्टेम सेल्स के बारे में जो बेसिक है वो मैंने आपको बताया है। अब ये कंडीशंस में कहाँ कहाँ यूज होते हैं, ligament injury में हो गया, मेनिस्कस टेयर में हो गया, या आपको cartilage injury है तो यूज करते हैं, रोटेटर कफ इंजुरी में यूज करते हैं, कई बार टेंडिनोपैथी में यूज करते हैं, जैसे कि tennis एल्बो हो गया या एकिलीस टेंडिनाइटिस हो गया या प्लांटर फेशियाइटिस हो गया, तो इन कंडीशन में रोटेटर कफ टेंडिनाइटिस हो गया या रोटेटर कफ टेयर हो गया, एवैस्कुलर नेक्रोसिस हो गया, या कोई फ्रैक्चर है आपको स्ट्रेस फ्रैक्चर या कोई नॉन यूनियन है फ्रैक्चर, डिलेड यूनियन है, उनमें ये ज्यादातर यूज होता है और फायदेमंद है। हाँ, कई बार ऐसा भी देखा गया है कि ऑस्टियोआर्थराइटिस में, जैसे कि जो वेयर एंड टेयर होता है जॉइंट्स में, स्पेशली knee जॉइंट में या आपके घुटने में ऑस्टियोआर्थराइटिस जब होता है तो उसमें भी स्टेम सेल्स या prp injection देते हैं, लेकिन वो अर्ली स्टेजेस में ही देते हैं और अर्ली स्टेजेस में ही ये यूजफुल होता है। और कई बार देखा है कि एक injection से काम नहीं बनता है तो यूजुअली एक प्रोटोकॉल रहता है कि आपको एक हफ्ते के या दस दिन के गैप में दो या तीन injection लगवाने पड़ते हैं, तभी आपको उसका रिजल्ट मालूम होता है। तो आपको रिजल्ट कब तक मालूम होंगे? एक महीने से लेके आपको तीन से छह महीने लग जाएंगे बोन बनाने में या जो भी ligament टूटा है उसको बनाने में, तो उसको आपको इसीलिए इतना टाइम देना पड़ता है स्टेम सेल्स के हीलिंग के लिए।